हेलो नमस्कार दोस्तों, तो आप देख रहे हैं जियो news. तो वक्त हो गया है दिन भर की बड़ी खबरों को जानने का। तो उससे पहले यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि इसी तरह की देश दुनिया की आप सारी खबरों से रह सके अपडेट। तो चलिए जानते हैं आज दिन भर की बड़ी खबरें। दिल्ली में अधिक वायु प्रदूषण के चलते 10 नवंबर तक बंद रहेंगे प्राइमरी स्कूल। खबर है कि दिल्ली में प्रदूषण का स्तर अधिक बने रहने के बीच शिक्षा मंत्री अतिशी ने ऐलान किया है कि दिल्ली के प्राइमरी स्कूल 10 नवंबर तक बंद रहेंगे। बकौल अतिशी, कक्षा 6 से 12वीं के लिए स्कूलों को ऑनलाइन क्लास का विकल्प अपनाने की सलाह दी गई है। गौरतलब है कि दिल्ली में वायु गुणवत्ता सूचकांक गंभीर श्रेणी में बना हुआ है। पीयूष गोयल ने कहा, कनाडा ने गलतफहमियों के चलते भारत के साथ मुक्त व्यापार समझौते पर वार्ता रोकी। केंद्रीय वाणिज्य एवं उद्योग मंत्री पीयूष गोयल ने कहा कि कनाडा ने गलतफहमियों के चलते भारत के साथ मुक्त व्यापार समझौते पर बातचीत रोक दी। गोयल के मुताबिक कुछ कनाडाई राजनेताओं के बीच गलतफहमियां हैं जो कि निराधार हैं। बकौल गोयल, इससे कनाडा को ज़्यादा नुकसान होगा। भारत के बाजार में वस्तुओं और सेवा की उच्च मांग है। स्वतंत्रता सेनानी को 40 साल करना पड़ा पेंशन का इंतजार, केंद्र पर लगा 20,000 रुपए का जुर्माना। दिल्ली हाईकोर्ट ने एक स्वतंत्रता सेनानी को 40 साल तक पेंशन का इंतजार कराए जाने पर नाराजगी जताते हुए केंद्र सरकार पर 20,000 रुपए का जुर्माना लगाया है। कोर्ट ने केंद्र सरकार को 12 हफ्तों के अंदर 96 वर्षीय स्वतंत्रता सेनानी उत्तम लाल सिंह को 1980 से वार्षिक सैनिक सम्मान पेंशन 6% वार्षिक ब्याज के साथ जारी करने का भी आदेश दिया है। राजस्थान में टिकट न मिलने पर पूर्व मंत्री ने बीजेपी छोड़ी, निर्दलीय चुनाव लड़ने का किया ऐलान। राजस्थान विधानसभा चुनाव 2023 में डिडवाना से टिकट न मिलने पर पूर्व मंत्री यूनुस खान ने बीजेपी छोड़ने की घोषणा करते हुए निर्दलीय चुनाव लड़ने का ऐलान किया है। पूर्व मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे के करीबी माने जाने वाले यूनुस डिडवाना से 2 बार विधायक रह चुके हैं। गौरतलब है कि बीजेपी ने डिडवाना से जितेंद्र सिंह को इस बार टिकट दिया है। हमास इजरायल की लड़ाई के बीच तुर्की ने लिया बड़ा एक्शन। हमास इजरायल की लड़ाई के बीच तुर्की ने इजरायल से अपने राजदूत को वापस बुला लिया है। तुर्की के विदेश मंत्रालय ने कहा है कि इजरायल की ओर से गाजा में नागरिकों पर हमले की बाद जो त्रासदी आई है उसमें ये जरूरी था कि इस तरह के हमले रोके जाएं, लेकिन इजरायल सीज फायर के लिए तैयार नहीं है। ऐसे में राजदूत साकिर ओजकान टोरुनलर को परामर्श के लिए बुलाया गया है। साल 2022 में साकिर को राजदूत बनाया गया था। बिहार के नियोजित शिक्षकों ने की परमानेंट करने की मांग। बिहार में 1,70,000 शिक्षक भर्ती के बाद अब बिहार के नियोजित शिक्षकों ने भी परमानेंट करने की मांग शुरू कर दी है। पटना में नियुक्ति पत्र वितरण के दौरान सीएम नीतीश कुमार ने कहा था कि जल्द ही नियोजित शिक्षकों की मामूली परीक्षा लेकर उन्हें नियमित किया जाएगा। इस पर टीईटी प्रारंभिक शिक्षक संघ के नेता राजू सिंह ने कहा कि हम कई वर्षों से इन संघर्ष कर रहे हैं, सरकार को एक महीने के भीतर परीक्षा कराकर नियमित करना चाहिए।
बिहार में स्कूली बच्चों के नाम काटने पर भड़के राज्यपाल। बिहार में हजारों स्कूली बच्चों के नाम काटने पर राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ अर्लेकर शिक्षा सचिव के.के. पाठक पर भड़क उठे। उन्होंने कहा कि अगर बच्चे स्कूल नहीं आ रहे हैं तो हमें उनका नाम काटने का कोई अधिकार नहीं है। जो बच्चे स्कूल नहीं आते, शिक्षकों को उनके घर जाना चाहिए। वह पता लगाएं कि बच्चे क्यों नहीं आ रहे हैं। इस पर विचार करने की जरूरत है, न कि नाम काटकर गर्व महसूस करने की है। ये शर्मनाक है। कैसा लगा ये वीडियो हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करें और ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल GOV news को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाएं। और हमारे ओल्ड और लेटेस्ट वीडियोस देखने के लिए हमारे प्लेलिस्ट और कम्युनिटी टैब को ज़रूर चेक करें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आपका शुक्रिया।